कृत्रीम व्रिक रुधिर अपोहन व्रिक जीवित रहने के लिए अनिवार अंग है वह से कारक जैसे संक्रमन, चोट अथवा व्रिक में पाधित रुधिर संचार व्रिक की क्रियाशीलता को कम कर देते हैं इसके कारण शरीर में विश्यले वर्जय पदार्थ एकत्रित होने लगते हैं, जिसके कारण व्रित्यु भी हो सकती है व्रिक के कारे बंद कर देने की स्थिती में क्रितृम व्रिक का उप्योग किया जा सकता है जो नाइट्रोजन युक्त वर्जय पदार्थों को रुधिर से अपोहन द्वारा हटाने का उपकरण है कृत्रिम व्रिकों में बहुत सी नलिकाएं जिनमें एक अर्ध पारदर्शी रेखा होती है अपोहन विलियन से भरी टंकी में डूबी होती है इस द्रव का परासरणदाब रुधिर के परासरणदाब के बराबर होता है लेकिन इसमें नाइट्रोजन युक्त वर्जय पदार्थ नहीं होते हैं रुगी का रुधिर इन्ही नलिकाएं से होकर गुजरता है यहां से गुजरते समय रुधिर में उपस्थिद वर्जय पदार्थ विसरन द्वारा अपोहन विलियन में चले जाते हैं शुद्ध रुधिर को पुनाहरोगी के शरीर में भेज दिया जाता है यहां वर्जय की कारे प्रणाली के ही समान है लेकिन यह अलग है क्योंकि इसमें पुनरवशोशन नहीं होता है साधारण तिया एक स्वस्थ व्यस्क के वर्जय में प्रति दिन 180 लीटर प्रारंभिक निसियंद बनता है हालकी प्रति दिन उस सर्जय मातरा एक या दो लीटर ही होती है क्योंकि बाकी बचा निसियंद वर्जय निकाओं में पुनरवशोशित हो जाता है